हेलो दोस्तों, मैं पूजा, मेरे चैनल Pooja Home kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ पंजाब की मोस्ट पॉपुलर डिश सरसों के साग और मक्के की रोटी, जो कि वहाँ की बहुत ही फेमस डिश है। सभी लोग बना करके खाते हैं। वहाँ का बनाने का जो तरीका है बिल्कुल यूनिक सा है। तो आज बिल्कुल मैं सिंपल तरीका बता रही हूँ, देसी तरीका, जिसे आप इस तरीके से बना करके फटाफट ये स्वादिष्ट सी सरसों की साग और मक्के की रोटी खा सकते हैं। इतनी ज़्यादा पसंद आएगी आपको कि आप पूरी सर्दी इसे बना करके खाना पसंद करेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं पंजाबी लोग। यहाँ पे इसके लिए हमने लिया है सरसों और यहाँ पे हम साथ में रख लेते हैं पालक। दोनों को हमने यहाँ पे रखा है, अभी ढेर सारा है पर मैं जितना दिखाना है उतना मैं अभी लेकर के थाली में रखी हूँ। तो यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि यहाँ पे हमने सरसों ली है, पीली वाली जो राई होती है ना सरसों, उसी वाले सरसों है। जो काले वाले होते हैं उसके पत्ते जो है ना बहुत ही ज़्यादा हार्ड होते हैं, तो उसका साग वगैरह वैसे नहीं बनता है, जब वो नरम रहते हैं तभी बनते हैं। लेकिन ये जो पीली वाली राई होती है ना, इसका जो पेड़ होता है बहुत ही ज़्यादा नरम होता है। साथ में यहाँ पे हमने एक मुट्ठी के करीब मेथी ले ली है, एक मुट्ठी हमने यहाँ पे सोआ ले रखी है ले रखी है और यहाँ पे हमने पालक भी ले रखी है। बस इतनी चीज़ों को हमने यहाँ पे ले करके इकट्ठा कर लिया है। तो चलिए अब इसे कट करते हैं, तो लेते हैं चॉपिंग बोर्ड और सबसे पहले हम सरसों को काटते हैं। जो ये जो डंठल है ना, इसे फेंकना नहीं है, ये गल जाते हैं बहुत ही ईजिली। अगर आप इसे फेंकना चाहते हैं तो फेंक सकते हैं, नहीं तो साथ में सरसों के डंठल भी गल जाते हैं और बहुत ही लसूर सा ये साग बन करके तैयार होता है, बहुत ही टेस्टी। यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम सरसों को इस तरीके से काट लेंगे और बिल्कुल बारीक बारीक ही काटना है। और काटने के बाद यहाँ पे इसको इसी तरीके से हम रखते जाएंगे। अब हमने लिया है पालक और जो मेथी थी ना उसको भी यहाँ पे एक दो बथुआ भी है, उसको भी हमने इसमें डाल लिया। मिक्स साग बना रहे हैं, लेकिन सरसों का इसमें मात्रा जो है ज़्यादा ही है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसे हम पहले थोड़ा सा आगे काट लेंगे। पालक को भी सेम उसी तरीके से हमें काट लेना है। और यहाँ पे सरसों साग और पालक और जो भी मिक्स साग हमने लिया सभी को इस तरीके से हमने काट करके इकट्ठा कर लिया है। अब हम लेते हैं लहसुन। यहाँ पे देखिए खड़े लहसुन होते हैं, नीचे लहसुन होते हैं थोड़े थोड़े और उसके पौधे होते हैं, उसको हमने काट लिया है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, साग में ज़रूर से डालें। इसको फिर हमने एक थाली में इकट्ठा कर लिया है, इसको हम धुल लेते हैं और धुलने के बाद इसको हम बड़े से बर्तन में रख लेते हैं ताकि इसका जितना भी पानी होगा ना नीचे बैठ जाएगा। तो यहाँ पे इसे इकट्ठा कर लिया है। अब चलिए हम लेते हैं कुकर। तो सबसे पहले हमें साग को बॉयल करना है। तो आप ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन बॉयल करके बनाएंगे ना तो साग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और यहाँ पे देखिए इसमें हम डालते जाएंगे जितना इतना सारा है तो इसमें एडजस्ट नहीं हो पाएगा, तो हमने दो बार में बॉयल किया था। एक तरफ हमने कुकर में रखा था और एक तरफ हमने कढ़ाई में रख दिया था। यहाँ पे इसका आप ढक्कन लगाते हैं, गैस को ऑन करते हैं, इसको चढ़ा देते हैं कम से कम दस मिनट के लिए। दस मिनट में इसमें चार से पाँच सीटी आई थी और जो साग है बहुत ही अच्छी तरीके से गल गया था। गैस को हम बंद करते हैं। यहाँ पे हम लेते हैं लहसुन। यहाँ पे देखिए इतना सारा हमने लहसुन लिया है, इसको हमने छील लिया। तो लहसुन सबसे ज़्यादा डालिए आप साग में, इसका टेस्ट इसी से आता है।
तो यहाँ पे लहसुन डालने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, कितना भी महँगा है, लेकिन अगर कुछ टेस्टी खाना है ना तो लहसुन ज़रूर से इतना ऐड करें। यहाँ पे देखिए इसको हमने काट करके एक कटोरे में निकाल लिया। साथ में हम लेते हैं सूखा लाल मिर्च। आप यहाँ पे हरा मिर्च ना डालें, यहाँ पे सूखा डालेंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा, सौंधा सौंधा आएगा। यहाँ पे हमने पाँच छः लाल मिर्च को भी तोड़ करके एक कटोरी में रख लिया है। साग को देख लेते हैं तो इसका ढक्कन हटाते हैं और इसे मथनी से हम मथ लेते हैं। और यहाँ पे जो दूसरा वाला साग था ना, कढ़ाई में हमने बॉयल किया था, उसको भी इसी में डाल दिया। देखिए इतना सारा हो गया। जैसे जैसे इसको हम इस तरीके से मथते जाएँगे ना तो इसमें जो भी डंठल वगैरह होंगे टूट जाएँगे, अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएँगे। अब हम गैस पे चढ़ा देते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालते हैं सरसों का ढेर सारा तेल। तो जो साग है सरसों का, इस तेल में ही बनता है सरसों के। तो यहाँ पे देखिए इतना सारा तेल डाला है और फिर हम डाल लेते हैं लहसुन को। लहसुन को पहले हम थोड़ा सा जला लेते हैं। लहसुन का फ्लेवर जैसे ही जलता है तड़के में ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसमें हम डाल देते हैं लाल मिर्च को और तड़का को खूब अच्छी तरीके से हम जला लेते हैं। अब साग को निकालते हैं, पहले थोड़ा सा डालते हैं क्योंकि तेल जो ना ऊपर की तरफ भी फेंकने लगता है। तो पहले हमने थोड़ा डाला और फिर कुकर में से निकाल करके डायरेक्ट डाल दिया है। और फिर तड़के को हम साग में अच्छी तरीके से मिक्स करते हैं। पहले हमने देखिए यहाँ पे नमक नहीं डाला था, अब एक चम्मच भर के हम नमक डालते हैं, स्वाद अनुसार आप डालें। और फिर इसे चलाते हुए हम मिक्स कर लेते हैं। फिर यहाँ पे हमने ढक दिया था और ढक करके दो मिनट बाद फिर इसके चला करके हम दूसरा ढक्कन लगाते हैं। इस तरीके से साग को चलाते रहेंगे और हमने आधे घंटे के समय समय लिया था, उसमें हमारा जो साग है सरसों का बन करके तैयार हो गया था। तो गैस को धीमा करके हम साग को अभी उसी पे रहने देते हैं। तब तक हम लेते हैं मक्के का आटा, इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके गूँथ लेते हैं, इसका डो लगा लेते हैं। यहाँ पे देखिए आटे का डो लग गया है, इसको चिकना करते हैं, किनारे करते हैं और साग को हम नीचे उतार लेते हैं। और यहाँ पे साग जब बन गए हैं तो गैस पर हम चढ़ा देते हैं तवा और लेते हैं हम इसकी आटा मक्के की और इसकी लोइयाँ हम काट लेते हैं। तो यहाँ पे तीन रोटी हम बना रहे हैं, मक्के की मोटी रोटी हम बना रहे हैं, पतली नहीं बना रहे हैं। तो यहाँ पे इसका टेस्ट जो है ना मोटी रोटी के साथ ही आता है, मक्के के साथ, मक्के के रोटी और सरसों के साग बहुत ही ज़्यादा सभी को पसंद होती है, बहुत ही पॉपुलर डिश है। और यहाँ पे इस तरीके से एक लोई को हम लेते हैं, हाथ पे इतना बड़ा रोटी का आकार देते हैं। तवा जो है गर्म है, नॉन स्टिक तवा यहाँ पे हमने चढ़ा रखा है, आप लोहे के तवे पे भी बना सकते हैं, दोनों पे बनता है। लेकिन मुझे फटाफट से सेकना भी था ना, तो हमने इसको नॉन स्टिक तवे पे ही बना लिया। एक साइड से सेक लेते हैं, इतना लाल हो गया, सुनहरा कलर आ गया, तो इसे हम दूसरी साइड पलट लेते हैं। और इस साइड भी इसको जैसे ही थोड़ा सा अच्छी तरीके से सिक जाएगा, कलर आ जाएगा, तो इसमें हम दूसरी रोटी डालते हैं और इसको दूसरे चूल्हे पे करते हैं। और चूल्हे पे ही गैस को धीमा करके हम इस मक्के की रोटी को हम सेक लेते हैं अच्छी तरीके से। इस तरीके से घुमाते रहेंगे और चारों साइड से हम इसे सेक लेंगे। और जब एक साइड सेक जाएगा तो इसे हम दूसरी साइड पलट देते हैं। तो यहाँ पे लीजिए बन करके बहुत ही टेस्टी मक्के की रोटी बन करके देखिए तैयार हो गई है फुली फुली। अब हम लेते हैं एक प्लेट और इसमें हम डालते हैं मक्के सरसों के साग और मक्के की रोटी। दोनों का कॉम्बिनेशन इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि आप जब खाएँगे ना, खाते भी होंगे, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। लेकिन इस तरीके से बनाएं। और इसके ऊपर हम लगाते हैं घी रोटी के ऊपर और लीजिए बन करके तैयार हो गई है। तो यहाँ पे एक रोटी हमने सेक करके इसमें थाली में प्लेट में रख दी है और ऊपर से घी भी लगा दी है। इसे हम तोड़ते हैं और इस तरीके से तोड़ करके बस सरसों के साथ खाइए। तो I hope अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो।